हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे माता रानी के भोग के लिए स्पेशल थाली। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। हमने ढाई सौ ग्राम चने लिए हैं, इन्हें हमने रात भर के लिए भिगो के रख दिया था। और अब हम चनों में एक चम्मच नमक डालकर चार से पाँच सीटी लगाएँगे और अच्छे से बॉईल करेंगे। इतने चने हमारे बॉईल हो रहे हैं, इतने हम हलवा बना लेते हैं। सबसे पहले हलवा बनाने के लिए कढ़ाई में एक कटोरी शुद्ध देसी घी डाल देंगे। और जितना हमने घी लिया था उतनी ही हम सूजी लेंगे और इसे लगातार चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। कुछ देर चलाने के बाद ही सूजी हमारी हल्की सी ब्राउन होने लगी है। और अब हम इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट डालकर सूजी के साथ अच्छे से भून लेंगे। ड्राई फ्रूट आप अपनी पसंद के कम या ज़्यादा ले सकते हैं। और ये देखिए, थोड़ी देर लगातार चलाने के बाद सूजी हमारी अच्छे से भुन चुकी है। अब हम इसमें चार कटोरी गर्म पानी डाल देंगे, ठंडा पानी बिल्कुल भी ना डालें। और जिस कटोरी से हमने सूजी ली थी, उसी कटोरी से नाप के हमने चार कटोरी पानी डाला है। और उसी कटोरी से नाप के हम एक कटोरी से थोड़ा सा कम चीनी डाल देंगे और इसे अच्छे से लगातार चलाते हुए पका लेंगे। इस तरह हलवा बनाने से हलवा हमारा एकदम खिला खिला बनकर तैयार होता है। और ये देखिए, हलवा हमारा बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। और अब हम चने बनाएँगे और ये देखिए, चने हमारे उबल चुके हैं, कितने अच्छे से गल चुका है। अब हम चनों के लिए एक मसाला तैयार करेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सी कुटी हुई काली मिर्च डाल देंगे, आधा चम्मच भुना जीरा डाल देंगे, एक चम्मच काला नमक। नमक हम थोड़ा कम ही डाल लें क्योंकि हमने चनों को उबालने में भी नमक का यूज़ किया था। और एक चम्मच चना मसाला डालकर थोड़ा सा पानी डाल लेंगे और इन सभी मसालों को अच्छे से घोल लेंगे। अब एक कढ़ाई में दो से तीन चम्मच तेल डाल देंगे। तेल अच्छे से गर्म होने के बाद इसमें जीरा डालकर भून लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा हींग डाल देंगे और जो मसाला हमने तैयार करके रखा था वो भी डाल देंगे। सभी चीज़ें डालने के बाद मसालों को लगातार चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। कुछ देर भूनने के बाद मसालों से तेल अलग हो चुका है। अब हम चने डाल देंगे और चनों को अच्छे से मसालों के साथ मिक्स करेंगे और थोड़ी देर पकने देंगे। चनों को मसालों के साथ कुछ देर पकने के बाद अब हम इसमें एक छोटा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। चनों को मसालों के साथ लगातार चलाते हुए कुछ देर और भून लेंगे। और अब हम दो से तीन हरी मिर्च डाल देंगे, बीच से कट लगा के थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
थोड़ी देर सभी चीज़ों को मिक्स करते हुए भून लेंगे। और ये देखिए चना हमारा बिल्कुल बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। और चनों पे मसाला कितना अच्छे से चिपक चुका है और चने हमारे बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। और अब हम बनाएँगे बिना लहसुन प्याज के आलू टमाटर की सब्ज़ी। दो चम्मच तेल डाल देंगे, जीरा भून लेंगे। और अब हम इसमें एक बारी कटा टमाटर डाल देंगे और अच्छे से भून लेंगे। टमाटर हमारा थोड़ा सॉफ्ट हो चुका है, अब इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर और थोड़ा सा हींग डाल देंगे। सभी चीज़ें डालने के बाद मसालों को अच्छे से भून लेंगे। अब हम इसमें आलू डाल देंगे। आलूओं को भी अच्छे से मसालों के साथ थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। आलू हमारे मसालों के साथ अच्छे से भून चुके हैं। अब हम इसमें एक से डेढ़ गिलास पानी डाल देंगे। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और ढक के इसे पकने देंगे। थोड़ी देर पकने के बाद ही आलू हमारे अच्छे से पक चुके हैं। अब हम इसमें गरम मसाला डाल देंगे। थोड़ी सी कसूरी मेथी डालेंगे। सभी चीज़ें मिक्स करेंगे और चमचे की सहायता से आलू को मैश कर लेंगे। आलू हमारे अच्छे से गल चुके हैं। अब हम इसमें दो हरी मिर्च और बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। और ये देखिए, बिना लहसुन प्याज के आलू टमाटर हमारे बनकर बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। अब हम फटाफट से पूरी बना लेंगे। आटा हमने गूँथ के रख लिया था, तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसमें अपनी एक एक करके पूरियों को सेक लेंगे। पूरी फूल चुकी है, अब हम इसे पलट देंगे। और बस इसी तरह से हम अपनी सारी पूरी बनाकर तैयार कर लेंगे। और ये देखिए, पूरी हमारी कितनी फूली फूली बनकर तैयार हो रही हैं। बस इसी तरह से हम सारी पूरी बनाकर तैयार कर लेंगे।
माता रानी के भोग के लिए हमने सभी चीज़ें बनाकर तैयार कर ली हैं। ये सभी चीज़ें झटपट से बनके तैयार हो जाती हैं और इनमें ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता।
सभी चीज़ें हमने हलवा, पूरी, चना, सब्ज़ी बनाकर तैयार कर लिया है। अब हम फटाफट से माता के भोग के लिए एक थाली लगा लेंगे। थाली में हमने पूरी रख ली है, हलवा रख लिया है और चने रख लिए हैं, सब्ज़ी रख ली है और थोड़े से खीरे रखे हैं। और ये देखिए, स्पेशल थाली हमारी तैयार है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करना ना भूलें। Thank you.